जपैन आज कर जो वीडियो है यह आपको सिर्फ जपैन के सबर्ब में ही नहीं बलकि मेंन सिटीज और ट्रेंज बगरा इन सब कावी सिस्टम सिखाने के मेरी पूरी कोशिश है इस वीडियो में जिस तरह से आप देख पा रहे हैं अभी यह जो हम जिस लोकेशन पर हैं वह सबर्ब एरिया यानि कि एक रिमोट एरिया जिसको कह सकते हैं गाओं कह सकते हैं लेकिन यह भी जो आप हाउसे देख रहे हैं यह भी करोडों के हैं एनिवेस कोई बात नहीं लेस्ट स्टार्ट मेरा महरवी चलिए शुरू करते हैं सर्दी बहुत तगड़ी है लेकिन फि देखेंगे यह पास्मा कार्ड पास्मा कार्ड जो होता है बिल्कुल मेट्रो स्टेशन में जैसे हमारे पास मेट्रो कार्ड होता है वैसा ही पास्मा कार्ड होता है यह है ट्रेन का चार्ट जो की एक्जेक टाइमिंग बताता है किस टाइम पर कौन से प्लेटफॉर्म पर सब्सक्राइब करने से यह मशीन आपको यहां पर आपके बचे हुए अमाउंट को बताएगी और कौन से प्लेटफॉर्म से कौन सी किस तरफ की ट्रेन जाएगी जैसे उधर लिखा है नामबा यह तो दोनों ही तरफ नामबा लिखा है क्योंकि एक छोटा स्टेशन है चलिए आएए अब हम उपर चल के यह देखेंगे कि ट्रेन में चड़ते समय लोग किस तरह से है अपने आप यह देखने को मिलता है कि जपान के कल्चर में ढलना जपान के कल्चर को फॉलो करना इतना भी कोई मुश्किल नहीं है यहां पर एलिवेटर है एलिवेटर से भी जा सकते हैं यहां पर एसकेलेटर है उससे भी जा सकते हैं जिस तरह से मेट्रो में भी एसकेल कि एलिवेटर में चड़ने का सिस्टम यहां पर जपैन में थोड़ा सा डिफरेंट है लोग एक तरफ लाइन लगा के खड़े होते हैं ताकि लेफ्ट की जगा खाली रहे जिसको अगर जल्दी है जल्दी जाने तो वह चड़ के जा सकते हैं चलिए अब देखते हैं यह उप हम देख सकते हैं 8 23 38 लिखा हुआ है यानि कि हमें बता चल गया 23 वाली ट्रेन निकल चुकी है अब 38 वाली ट्रेन ने आना है जपैन में आप यह सब तो पहले भी आपने बहुत कुछ सुनाओगा कि ट्रेन्स ऑन टाइम रहती हैं ट्रेन का जो ट्रेवल टाइम होता है वो सब डिस्प्ले होता है वो बिलकुल ऑन टाइम रहती हैं लेकिन फिर भी वो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि आप जपैन जाके ही ट्रेवल करके देख सकते हैं कि ट्रेन्स जो हैं सिर्फ ऑन टाइम ही नहीं बहुत ही कमफोर्टेवल भी होती है और उनमें बहुत ही क्रेटिविटी भी होती है जैसे कि अगर हम बात करें तो वो बहुत ही अच्छी तरह से डिस्प्लेड होते हैं जपैन में जैसे ट्रेंज से उतरने के बाद आपको हर जगा एक दम नहीं लगेगी अलग-अलग बिल्डिंग्स, अलग-अलग व्यू आपको दिखेगा जैसे अभी हम पहुँच चुके हैं कोबे पोर्ट टावर के पास और कोबे एक बहुत ही बहुत ही ब्यूटिफुल प्लेस है ये सानुमिया के पास पड़ता है ओसाका से सिर्फ 20 मिनट की दूरी है और कोबे जो है किस चीज के लिए फेमस है ये है सी बीच और सी बीच के पास बहुत ही हैपनिंग प्लेसे हैं बहुत ही अलग-अलग प्लेसे हैं जैसे के इस टाम जो है हम एक मतलब बीच की तरफ ही जा रहे हैं लेकिन एक ऐसी स्ट्रीट को पार्कर जा रहे है जो ही कार्स का शोरूम कह सकते है कार्स के शोरूम का लैंड़ और जैसे कि अबने बैंटले शोरूम वगारदा देखा है अब हम पहुँच चुके हैं सी बीच के पास जो की है कोवे पोर्ट टावर के बिलकुल बिलकुल सामने और यहां पर बहुत ही बहुत इन बीटुफल व्यू है सरदी बहुत जादा है लेकिन शायद इसलिए लोग कम हैं लेकिन जादा तर जैपैन में कहीं पर भी आप जाए जाएगी वह पीछे दिख रहा है कोवे पोर्ट टावर और उसी पर हम अभी हम जाने वाले हैं और उसी पर हम जाके यह देखेंगी कि व्यू कैसा है यह जो समुद्र है यह पैसिफिक ओशन है जैपैन जो है पैसिफिक ओशन और निहों काई इन दो ओशन से घिरा हुआ है कोवे के हारबर लेंड और यह जगा जो है यहां पर इंडियन पाकिस्तानी और बंगलादेश से भी काफी सारे स्टुडेंट्स आते हैं यह भी काफी अच्छा टूरिस्ट डेसिनेशन है टूरिस्ट स्पॉट है यह सी बीच है और पीछे है अमेरिकेन पार्क और कोवे प मिल जाएंगे और काफी सस्ते प्राइस पर तो यह टूरिस्ट स्पॉट होने के साथ साथ काफी अच्छा एक जैसे कि यहां पर लैब्रेरीज बुक्स जेल बीटी के लिए काफी अच्छा अच्छा मेट्रियल काफी सारी चीज़ें जो की एक कमफोर्टेवल प्लेस बनात क्योंकि यहां की जो पापूलेशन वह घटती जारी और लेकिन सभब मेंट के लिए लेकिन लेकिन सभी चीजों के लिए एक स्ट्रॉंग जैपनीज लैंग्वेज कान्वरेशन और कल्चरल बैंग्राउंड के वने की जरुरत होती है तो इसके लिए एक साल कम से कम जिसमे मेरी में रिकमेंडेशन है all the rest अब हम आच चुके हैं कोबे पोर्ट टावर के बीच के फ्लोर पर मतलब काफी उची हाइट हमने ले लिया है और लिफ्ट ने सिरफ तीस सेकिंड में हमें इतनी उपर पहुंचा दिया है एनिवेस कोई बात नहीं है अभी हम का बहुत ही एक स्ट्रॉंग कम्यूनिकेशन कम्यूनिकेशन सिस्टम है और दूसरी बात की कोबे पोर्ट टावर पे चड़के आप दूर भी इन से भी दूर दूर तक देख सकते हैं अब हम आ गए हैं कोबे पोर्ट टावर के टौप प्लूर पर और यहां से व्यू को होता है वो वीउ जो कि आपको पूरे व्यू का है जो यह आपको रेड नूत डिब यह टार कर दो होते हैं आपको पूरे आंव मतलब बूलर जो कि आपको चोटे बच्चों को ब्यूटिफुल सीनरी दिखाने के लिए भी मम्मे पापा यहां पर उनको लाते हैं यह जो पहाड आपको दिख रहे हैं इन में एक रोको मीची करके बहुत फेमस जगा है जिसको मैंने भी आपको बताया था और यह था मेली कोबे का सबसे आपको टूरिस्ट अट्रेक्शन प्रोवाइड कराता है और दूसरी बात की वह सस्ता भी है जैसे कि मैंने पहले वीडियो में बताया है तो अगर आपको ओसाका से बाहर की देखिए मैं तो पहले से यह औसाका में भी रहा हूं आऊं मैंने स्टडी भी होई से करा है अएरिया है वह शिजुओका से पहले का एरिया है यह होम अची है यह भी उसाका के पास पड़ता है और इसके बारे में पूरी तरह से आपको बताने को श्कुरूंगा इसके बारे में पूरा पूरा एक वीडियो बनाऊंगा तो फॉर देख ताइम अल देखिए थैंक